दोस्तों UPSSSC का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है PET एग्जाम के लिए। तो आप देखो इस वीडियो को पूरा, उसमें दिया गया है कि आपका जो फॉर्म है कब से डलना स्टार्ट हो जाएगा, लास्ट डेट कब तक आपकी फॉर्म की रहेगी। साथ ही साथ दोस्तों लास्ट मौका है देखो अब, क्योंकि आपको पता है 2022 में चुनाव है, तो लास्ट आपकी जो वैकेंसीज आएंगी पिछले पाँच साल की, ठीक है, अभी आपके लिए देखने को मिलेंगी। इसीलिए गवर्नमेंट ने PET एग्जाम यहाँ पे करवाने का निर्णय लिया है। जो लोग नोट्स लेना चाहें आपके लेखपाल AGT एग्जाम के लिए डिस्क्रिप्शन में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी, हमारा व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा, उस पर मैसेज करके आप नोट्स को ले लो और आज से ही अपनी तैयारी में लग जाओ। लास्ट मौका है देखो, चार पाँच साल, इसके बाद कोई भी वैकेंसी नहीं आएगी। चलिए वीडियो को पूरा देखें और देखें इस नोटिफिकेशन में क्या दिया गया है।
तो दोस्तों ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है आपका उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग का। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा UPSSSC Uttar Pradesh अधीनस्थ सेवा चयन आयोग लखनऊ, विज्ञापन संख्या एक परीक्षा 2021। दोस्तों फिर से मैं आपको बता दूं, बहुत ही ज़्यादा खुशी की आपके लिए न्यूज आई है, क्योंकि आगे के जितने भी आपके एग्ज़ाम होने हैं, जैसे कि सबसे बड़ा आपका जो एग्ज़ाम होगा लेखपाल का, एग्रीकल्चर वालों के लिए एग्रीकल्चर टेक्निकल असिस्टेंट, बड़े जो एग्ज़ाम है यही सबसे पहले आपके होने वाले हैं। तो दोस्तों इस पूरे अपडेट को कवर करेंगे और देखेंगे कि आपका जो PET है उसके फॉर्म कब से डलेंगे, उसमें क्राइटेरिया वगैरह क्या रहेगा। सिलेबस हम लोग पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, एक बार फिर से इसके सिलेबस को डिस्कस कर लेंगे। तो प्रारंभिक अर्हता परीक्षा प्रीलिमिनरी एलिजिबिलिटी टेस्ट 2021 ऑनलाइन आवेदन रजिस्ट्रेशन प्रारंभ होने की तिथि है यहाँ पे पच्चीस पाँच दो हज़ार इक्कीस। पच्चीस मई से आपके PET एग्ज़ाम के फॉर्म यहाँ पे डलना स्टार्ट हो जाएंगे। अब ये आप ओ टी आर मत समझना इसको, ठीक है दोस्तों, ये ओ टी आर नहीं है, ये सीधा PET का फॉर्म है अब, ठीक है। ऑनलाइन शुल्क जमा करना और प्रारंभ होने की तिथि यहाँ पे पच्चीस पाँच दो हज़ार इक्कीस है और ऑनलाइन शुल्क आवेदन सबमिट करने की अंतिम तिथि है इक्कीस छः दो हज़ार इक्कीस, ठीक है। तो पच्चीस से फॉर्म भरे जाएंगे इक्कीस तारीख तक, और आवेदन में संशोधन भी आपको करने के लिए टाइम मिलेगा अट्ठाईस छः दो हज़ार इक्कीस तक आप अपने आवेदन में संशोधन कर सकते हैं। तो सबसे बड़ा अपडेट दोस्तों तो यही आ रहा है कि पच्चीस मई से आपके PET एग्ज़ाम के लिए फॉर्म डलना स्टार्ट हो जाएंगे। आपका एक प्री एग्ज़ाम है, अगर आप UPSSSC के किसी भी आगामी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, पहले आपको PET देना पड़ेगा, उसके बाद आपका मेन एग्ज़ाम यहाँ पे करवाया जाएगा। यहाँ पे देख लो थोड़ा, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश के शासन के कार्मिक अनुभाग तीन के शासनादेश, ये शासनादेश दिया गया है।
आ, समूह गा के पदों पर भर्ती हेतु द्विस्तरीय परीक्षा प्रणाली अपनाए जाने हेतु अनुमोदन प्रदान किया गया है। उक्त यहाँ पे दिया गया है UPSSSC आयोग की परिधि में आने वाले समूह गा के समस्त पदों पर चयन हेतु भविष्य में द्विस्तरीय परीक्षा प्रणाली के आधार पर चयन संबंधी कार्यवाही की जाएगी। मैंने जैसा कि बताया आपको फ्यूचर में, ठीक है, आगे आने वाले टाइम में अभी आ, कुछ ही दिन बाद जो भी आपकी वैकेंसीज निकलेंगी, जैसे कि लेखपाल एग्जाम होगा आपका, आपका AGTA की वैकेंसी निकलेगी, केन सुपरवाइजर के लिए आपकी वैकेंसी निकलेगी, तो दोस्तों पहले आपका पीईटी करवाया जाएगा, ठीक है, जिसके फॉर्म है, उसके बाद आपका जो मेन एग्जाम है वो करवाया जाएगा। यहाँ पे दिया गया है भविष्य में विज्ञप्ति किए जाने वाले पदों हेतु ही मान्य होगी। जो पद पूर्व में विज्ञप्ति किया जा चुके हैं उनके सापेक्ष चयन की कार्रवाई संबंधित विज्ञापन में उल्लिखित प्रक्रिया अनुसार ही होगी, यानी कि आज से पहले, ठीक है। हाँ, वैसे ही 2021 में कोई भी फॉर्म नहीं आया है UPSSSC के, तो आप ये माना कि 2021 से पहले जो भी फॉर्म आए थे, जैसे कि आपका वीडियो एग्जाम है कैंसिल हो गया था, तो उन जैसे एग्जाम्स पे आपका पीईटी का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। आगे आने वाले सभी एग्जाम से पहले आपको पीईटी यहाँ पे देना पड़ेगा, ठीक है। ये ऑनलाइन आवेदन वगैरह के यहाँ पे दिया गया है और बाकी मैं नोटिफिकेशन ये है जो अपना व्हाट्सअप ग्रुप है और टेलीग्राम ग्रुप है उसमें शेयर कर ही दूंगा। यहाँ पे ये सिलेबस दिया गया है, ठीक है, इसको भी एक बार देख लो। ये यहाँ डेट देख लो एक बार, कुछ लोगों को लग रहा होगा कि ये फेक है, ठीक है। तो ये चौबीस पाँच दो हज़ार इक्कीस का नोटिफिकेशन है और UPSSSC की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी आप इसको देख सकते हैं। सिलेबस के बारे में बात करें दोस्तों तो इम्पॉर्टेंट अपडेट एक और है आपके लिए, ठीक है। सिलेबस को देखने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप UPSSSC के PET दोस्तों, UPSSSC PET, लेखपाल या फिर AGTA exam की तैयारी कर रहे हैं, नोट्स आप बहुत ही शानदार नोट्स बाय कर सकते हैं EXAMgyan Mantra से। लेखपाल एग्जाम और AGTA का पूरा कोर्स अवेलेबल है बहुत ही छोटे से नाम मात्र प्राइस में। बेस्ट आप कंटेंट लेके अपनी तैयारी को कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा व्हाट्सएप नंबर दिख रहा होगा, आप उस पर मैसेज करके पूरे नोट्स का डेमो देख सकते हैं और वहाँ पे इसको बाय कर सकते हैं, ठीक है। तो एक बार सिलेबस फिर से देख लो। आपका पीईटी में इतिहास पूछा जाना है, साथ ही साथ आपका पीईटी में आना है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भूगोल, साथ ही साथ भारतीय अर्थव्यवस्था के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, आपके संविधान के क्वेश्चन आएंगे, साइंस के भी क्वेश्चन आएंगे पाँच, आपकी मैथ आएगी पाँच नंबर की, जो कि आपकी पूरी अर्थमेटिक रहेगी, इजी रहेगी बिल्कुल। हिंदी भी आएगी पाँच नंबर की, साथ ही साथ आगे देखें अंग्रेजी भी आएगी दोस्तों यहाँ पे पाँच नंबर की, ठीक है। आपकी अंग्रेजी आना है, आपकी रीजनिंग भी पाँच नंबर की पूछी जाएगी, करंट अफेयर पाँच नंबर का, जीके आपका दस नंबर का पूछा जाएगा यहाँ पे। आगे देखें इसमें तो आपका अपठित हिंदी गद्यांश ये भी पाँच आपके दस नंबर के पूछे जाएंगे।
साथ ही साथ आपका ग्राफ वाले क्वेश्चन आएंगे दस नंबर के और आपकी तालिका वाले क्वेश्चन आएंगे दस नंबर के। बाकी हम लोग पहले से ही इसका देख चुके हैं इसको, जो सिलेबस था पहले मैं वीडियो बना चुका हूँ कि क्या, क्या सिलेबस था। और ये जो पूरा पीडीएफ है मैं इसको भी भेज दूंगा अपने ग्रुप्स पे, जैसा कि मैंने आपको बताया। एक बार मैं फिर से आपको बता दूं दोस्त, पच्चीस पाँच दो हज़ार इक्कीस यानी कि कल, ठीक है, कल से ये आपके फॉर्म डलना स्टार्ट हो जाएंगे UPSSSC PET exam के लिए। और मैं गारंटी से आपसे कह सकता हूँ दो से तीन माह में इसका एग्ज़ाम करा लिया जाएगा, क्योंकि भैया दो हज़ार बाईस में चुनाव है अपना, तो गवर्नमेंट वैकेंसी ज़रूर देगी आपकी। और पहली वैकेंसी कौन सी है? पहली है आपकी लेखपाल की वैकेंसी, ठीक है। तो मौका आखिरी है देखो आपके पास, ठीक है। इसके बाद चार पाँच साल वैकेंसी कोई नहीं आएगी। अगर UPSSSC PET के बाद आपने जो भी भर्ती निकली उसमें सिलेक्शन नहीं ले पाया, चार पाँच साल जब तक अगला चुनाव नहीं आ जाएगा आपके पास कोई भी वैकेंसी नहीं आएगी, ठीक है। चलिए तो दोस्तों मिलते हैं, क्लासेस के बारे में आगे डिस्कस करेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जो लोग अभी तक हमारे व्हाट्सएप ग्रुप्स में ऐड नहीं हैं उसमें आप जुड़ जाना। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी व्हाट्सएप और टेलीग्राम की। नोट्स दोस्त बाय कर लेना, शानदार तैयारी कर लोगे आप इन नोट्स के माध्यम से। डेमो भी आप देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में पूरी जानकारी आपके लिए दी गई है। चलिए मिलते हैं, जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय। Have a great.